हाय फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल automation fever में स्वागत है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हमने सीखना है एक मैक्रो को दूसरे मैक्रो में हम कॉल कैसे कराते हैं, सेम मॉड्यूल में एक मैक्रो को कॉल कैसे करा सकते हैं और डिफरेंट मॉड्यूल में एक मैक्रो को हम दूसरे मैक्रो में कॉल कैसे करा सकते हैं। साथ ही हम सीखेंगे प्राइवेट और पब्लिक subroutine या मैक्रो क्या होते हैं। इस वीडियो के दूसरे पार्ट में हम सीखेंगे एक मैक्रो को कॉल कराने के लिए हम उसको एक शॉर्टकट की कैसे असाइन कर सकते हैं। साथ ही जब एक मैक्रो को कॉल कराते हैं तो हम पैरामीटर कैसे पास करते हैं। चलिए सबसे पहले सीखते हैं एक मैक्रो को हम दूसरे मैक्रो में कॉल कैसे कराते हैं। उसके लिए सबसे पहले हम एक छोटा सा मैक्रो बना लेते हैं जो हमारी एक्सेल की करंट वर्कबुक में एक सीट ऐड करेगा। चलिए बनाते हैं एक नया मैक्रो। उसके लिए लिखते हैं सब स्पेस मैक्रो का नाम, वो रख लेते हैं हम add new sheet. Current workbook में एक न्यू सीट ऐड करने के लिए हम लिखेंगे वर्कशीट्स डॉट ऐड। उसके बाद हमें वर्कशीट ऐड कहाँ करनी है, हमें सबसे लास्ट में करनी है, तो हम आफ्टर पैरामीटर का यूज करेंगे और इसमें दे देंगे कौन सी सीट के बाद ऐड करनी है। तो हमें करनी है सबसे लास्ट में, तो हम यहाँ पे दे देंगे सीट्स डॉट काउंट। यहाँ तक सब क्लियर होना चाहिए। चलिए अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अब क्या करते हैं, एक मैक्रो बनाते हैं, इसमें हम अपने ऐड न्यू सीट वाले मैक्रो को कॉल कराएंगे। लिखते हैं सब, इसका नाम रख लेते हैं टेस्ट, और किसी एक मैक्रो को दूसरे मैक्रो में कॉल कराने के लिए हम उसका नाम लिख दें तो उसको कॉल करा सकते हैं। अभी हम एक्सेल की फाइल में जाके देखें तो सिर्फ यहाँ पर एक सीट है। हम अपने टेस्ट वाले मैक्रो को रन करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सीट टू हमारी एक्सेल की फाइल में ऐड हो गई है। अब किसी मैक्रो को कॉल कराने का एक दूसरा तरीका देखते हैं, जिसमें आप जब एक मैक्रो को कॉल करा रहे होते हैं उसके नाम के आगे कॉल कीवर्ड लिख देते हैं। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो लिखें चाहे तो ना लिखें, पर रिकमेंड यही किया जाता है कि जब भी आप अपने मैक्रो को कॉल करा रहे हैं तो कॉल कीवर्ड का यूज करें, इससे ना रीडेबिलिटी बढ़ती है। रीडेबिलिटी से मेरा मतलब है कि जैसे ही आपके कोड को कोई दूसरा देखेगा तो हो सकता है ऐड न्यू सीट से वो समझ ना पाए कि ये क्या लिखा हुआ है, बट उससे पहले अगर कॉल कीवर्ड लगा होगा तो वो समझ जाएगा कि ये यहाँ पर कि यहाँ पर किसी मैक्रो को कॉल किया जा रहा है। सेम मॉड्यूल में एक मैक्रो को कॉल कराना आपने सीख लिया है, पर क्या हो आपको अपने मैक्रो को किसी दूसरे मॉड्यूल में कॉल कराना हो। चलिए एक नया मॉड्यूल हम ऐड करते हैं।
यहाँ पर एक नया मैक्रो बनाते हैं call sub के नाम से, और यहाँ पर देंगे हम उस मॉड्यूल का नाम पहले जिसमें हमारा मैक्रो है। हमारा मैक्रो है मॉड्यूल वन में, हम देंगे मॉड्यूल वन डॉट मैक्रो का नाम। इससे पहले हम कॉल कीवर्ड लगा देंगे क्योंकि वो ठीक होता है, रिकमेंडेड होता है। अभी इस मैक्रो को रन करने से पहले आप देखें हमारी वर्कबुक में दो सीट है। मैक्रो रन करा तो एक सीट यहाँ पर हमारी ऐड हो गई है। यहाँ पर एक बात मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ, जब किसी दूसरे मॉड्यूल के मैक्रो को हम किसी दूसरे मॉड्यूल में कॉल कराते हैं तो जिस मॉड्यूल में मैक्रो है उसका नाम देना जरूरी नहीं होता है। और दो कारणों से हम इसका नाम देते हैं। पहला कि अगर हमारा कोड कोई देखे तो उसको पता चल जाए कि हमारा जो मैक्रो है वो किस मॉड्यूल में है। दूसरा, अगर आप चाहते हैं कि विदाउट मॉड्यूल का नाम दिए आप मैक्रो को कॉल करा रहे हैं तो आप जितने भी मैक्रो अपने वर्कबुक में बनाने वाले हैं सबका नेम यूनिक रखिए। अगर एक भी डुप्लीकेट हो गया, और डुप्लीकेट हो सकता है क्योंकि सिर्फ एक सिंगल मॉड्यूल में आप एक डुप्लीकेट मैक्रो नहीं बना सकते हैं पर दूसरे मॉड्यूल में बना सकते हैं। तो अगर ऐसा हुआ तो जब आप कोड रन कराएंगे तो फिर एरर आएगा। चलिए प्रैक्टिकल करके देखते हैं। मॉड्यूल के नेम को रिमूव करते हैं और अभी हमारी वर्कबुक में तीन सीट है। मैक्रो को रन किया हमने तो एक सीट हमारी ऐड हो गई है। अब क्या करते हैं, हम मैक्रो के नेम को कर लेते हैं कॉपी और एक नए मॉड्यूल को ऐड करके एक नया मैक्रो क्रिएट करते हैं ऐड न्यू सीट के नाम से। इसमें मैसेज बॉक्स में हम सिर्फ हाई प्रिंट करा देते हैं। अब जाते हैं मॉड्यूल टू पे और इस मैक्रो को दोबारा से रन करने की कोशिश करते हैं। जैसे ही हमने रन किया तो ये एरर दे रहा है कि एक डुप्लीकेट मैक्रो आपकी वर्कबुक में फाउंड हुआ है, इसलिए ये कोड रन नहीं हो पाएगा। यहाँ पर हो क्या रहा है, जब हमारा कोड ऐड न्यू सीट वाले मैक्रो को कॉल कराने जा रहा है तो उसको पूरी वर्कबुक में दो मैक्रो मिल रहे हैं। अब वो अपने आप डिसाइड नहीं कर सकता है कि किसको कॉल करना है, तो आपको यहाँ पर उसको बताना पड़ेगा कि किसको कॉल करना है। तो अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ module one dot add new sheet, so तब ये मॉड्यूल वन वाले मैक्रो को रन कर देगा, और यहाँ पे अगर कर दे मॉड्यूल थ्री तो ये मॉड्यूल थ्री वाले मैक्रो को रन कर रहा है। अब हम पब्लिक और प्राइवेट subroutine के बारे में सीखते हैं। सो पब्लिक और प्राइवेट क्या होते हैं, ये स्कोप होते हैं कि हमारे मैक्रो या फंक्शन आप कहाँ तक कॉल करा सकते हैं। अगर किसी मैक्रो को आप प्राइवेट कर दें तो उसको सिर्फ उसी मॉड्यूल में आप कॉल करा पाएंगे, पर अगर कोई पब्लिक आपका subroutine है तो उसको आप अपनी वर्कबुक में किसी भी मॉड्यूल में कॉल करा सकते हैं। किसी मैक्रो को पब्लिक बनाने के लिए आपको सब कीवर्ड से पहले पब्लिक कीवर्ड लिखना होगा। अब हम मॉड्यूल वन वाले ऐड न्यू सीट मैक्रो को सेम मॉड्यूल और अनदर मॉड्यूल में कॉल करा के देखते हैं। सेम मॉड्यूल में टेस्ट नाम का जो मैक्रो बनाया है, इसमें हमने ऐड न्यू सीट मैक्रो को रन कराया हुआ है। सो, अगर मैं टेस्ट वाले मैक्रो को रन करूँ तो ये काम कर रहा है। अब हम मॉड्यूल टू में चलते हैं और वहाँ पर ऐड न्यू सीट वाले मैक्रो को रन कराते हैं। यहाँ पर call sub subroutine के अंदर हमने अभी मॉड्यूल थ्री वाले ऐड न्यू सीट मैक्रो को कॉल कराया है। तो यहाँ पर कर देते हैं मॉड्यूल वन, जिससे ये मॉड्यूल वन के अंदर जो ऐड न्यू सीट वाला मैक्रो है उसको कॉल करें। और अब हम call sub वाले मैक्रो को रन करें, सो ये इजीली रन हो रहा है। इवन आप एक्सेल की सीट में जाएँ और यहाँ पर डेवलपर टैब के अंदर कोड वाले ग्रुप में मैक्रोज पे जाएँ और module one dot add new sheet वाले मैक्रो को यहाँ से रन करें तो ये यहाँ से भी रन हो रहा है। आप चाहें कि किसी बटन पे अपने मैक्रो को असाइन करें और इस बटन पे क्लिक करके मैक्रो रन कराना चाहें तो यहाँ से भी ये इजीली रन हो रहा है। अब क्या करते हैं, हम चलते हैं मॉड्यूल वन में और जो ऐड न्यू सीट वाला मैक्रो है इसको कर देते हैं प्राइवेट। ऐड न्यू सीट वाले मैक्रो को हमने प्राइवेट कर दिया है। अभी ये हमारा मैक्रो सिर्फ मॉड्यूल वन में ही अवेलेबल है, इससे बाहर इसको हम कॉल नहीं करा सकते। तो सेम मॉड्यूल में जो हमारा टेस्ट नाम का ये मैक्रो है, इसके अंदर हम ऐड न्यू सीट वाले मैक्रो को कॉल करा सकते हैं। अगर टेस्ट वाले मैक्रो को हम रन करें तो ये इजीली रन होगा। पर हम मॉड्यूल टू में जाएं और यहाँ पर मॉड्यूल वन वाले ऐड न्यू सीट मैक्रो को रन करने की कोशिश करें तो ये नहीं होने देगा, एरर आएगी, क्योंकि इसको इस नाम का कोई मैक्रो मॉड्यूल वन में मिल ही नहीं रहा है, क्योंकि इसको हमने प्राइवेट कर दिया है। इवन आप एक्सेल में जाके डेवलपर टैब में जाके मैक्रोज पे क्लिक करें तो यहाँ पर भी वो मैक्रो आपको नहीं मिलेगा। और आप किसी बटन पे उस मैक्रो को असाइन कराना चाहें तब भी वो आपको नहीं मिलेगा। तो सिर्फ उस मैक्रो को आप उसी मॉड्यूल में कॉल करा सकते हैं जहां पर उसको आपने डिफाइन किया है। सो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। subroutine को कॉल कराने के लिए किसी शॉर्टकट की का यूज करना और पैरामीटर पास कैसे करते हैं ये हम इस वीडियो के पार्ट टू में सीखेंगे।
ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। साथ ही हमसे कोई शिकायत या सुझाव हो तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। बाय।